जय हिंद प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका अपना परिवार राम बाला में, जिसे हम reasoning & Math wallah कहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप, एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं और मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे और बहुत ही बेहतरीन होंगे। तो मेरे साथियों, हम आपको पढ़ा रहे थे पासा। तो पासा में हमने देख लिया था कि पासा किस किस टाइप्स के होते हैं और उनसे पूछे गए क्वेश्चन पे चर्चा हुई थी पिछले क्लास में। अगर आप इस परिवार में या इस चैनल पर नए होंगे तो पिछला जो आपका वीडियो पड़ा है reasoning का Dice, उसे आप देख लीजिएगा, जिससे आपको थोड़ा सा हिंट मिल जाएगा और बहुत बहुत सा ज़्यादा नॉलेज, जिससे आप आगे ये, ये जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन बताऊंगा, खुला पासा जिसे ओपन Dice कहते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन बताऊंगा तो शायद आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो मेरे साथियों, हमने पासा में क्या पढ़ा एक बार उस पर चर्चा कर लेते हैं। तो हमने ये देखा कि जो पासा होता है वो टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है मानक पासा जिसे स्टैंडर्ड Dice कहते हैं, और दूसरा होता है आपका साधारण पासा जिसे हम सिंपल Dice कहते हैं मेरे साथियों। ठीक है, तो हमने क्या था कि मानक पासा से रिलेटेड क्वेश्चन की था, उसे हमने देखा था। मानक पासा में क्या होता है कि उनके विपरीत फलकों का योगफल सदैव और सदैव सात होता है। इत, ये बातें आप ध्यान दीजिएगा और इसे याद कर लीजिएगा मेरे साथियों। फिर आपका आता है साधारण पासा। असाधारण पासे से ही अधिकतर क्वेश्चन पूछा जाता है सभी प्रतियोगी एग्ज़ाम में, चाहे वो आपका पुलिस का हो या रेलवे का हो या फिर आपका लेखपाल SSC जो भी एग्ज़ाम हो उसमें ज़रूर पूछा जाता है। अगर Dice सिलेबस में है ये सब क्वेश्चन अवश्य आते हैं विपरीत फलकों से रिलेटेड। तो साधारण पासा में विपरीत फलक ज्ञात करने का हमने जो मेथड बताया था वो टू टाइप्स का था। एक था कॉमन मेथड, दूसरा था आपका स्पिन मेथड जिसे हम चक्रण विधि कहते हैं। तो हमने क्या देखा था कॉमन मेथड में कि इन दो पासों पासों में जो फलकों के बीच कॉमन होगा वो दो फलक कॉमन होना चाहिए। और हमने आपको ये एक बात बताया था कि पासा को किसी भी एंगल पे आप रख देंगे, मैक्सिमम उसके दो ही आ, तीन फलक दिखाई देंगे, मैक्सिमम तीन फलक। ठीक है, तो दो फलक जब कॉमन होगा तो कॉमन मेथड लगेगा, लेकिन जब दो पासों के बीच एक फलक कॉमन होगा तो वहाँ पे चक्रण विधि या फिर स्पिन मेथड यूज करेंगे। तो आप एक बार जाकर वीडियो देख लीजिएगा, वहाँ पर हम क्वेश्चन आपको बताए हैं, बहुत बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है उससे, ठीक है। हाँ, एक मेरे मित्र थे, उसने ये बोले थे कि चार पासा दिया गया था, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक्स कॉमन है, लेकिन ये ध्यान नहीं दिए कि वहाँ पर वाई भी कॉमन था। हाँ, ये हो सकता है किसी भी पासे में, दो पासे में अगर चार पासा दिया है आपको ऑप्शन में, तो किसी भी दो पासे में अगर आप एक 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 फलक कॉमन पाते हैं दोनों फलक में, दोनों पासे में सॉरी, तो आप वहाँ पे चक्रण विधि लगा लेंगे। आंसर में कोई डिफरेंस नहीं होगा, आंसर सेम टू सेम वही होगा। अब कब होगा? जब एक ही पासे को चार बार उछाला गया होगा तभी होगा, ठीक है। पासा अगर अलग अलग होगा तब ऐसा आंसर नहीं आ सकता है, है ना, तब वहाँ पे गलतियाँ हो जाएंगी। तो मित्र, हम अब आते हैं खुला हुआ पासा। और खुला हुआ पासा को अगर हम आपके इस कागज़ की तरह दिखाएं तो कैसे देखेंगे आप? मान लेते हैं यह एक पासा है और, और देखो ये इस तरह कर देते हैं, ठीक है। इससे पहले हम आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें दिखा दें, फिर उसके बाद जैसे खुला हुआ पासा का जो तस्वीर है हर क्वेश्चन में एक जैसा नहीं रहेगा, ठीक है। जैसे आप खोलेंगे वैसा वो दिखेगा। अगर हम इस तरह भी अगर पासा आपको दिख जाए तो कोई समस्या नहीं, ठीक है। अब नंबरिंग इसके अनुसार करेंगे। जो आपका ये कागज़ है क्या है, शायद आपको दिख रहा होगा, टॉप पे टू है, फिर फाइव है, फिर थ्री है, फिर फोर है, फिर सिक्स है, वन है। तो अगर हम ये कहें कि दो का विपरीत क्या होगा तब कैसे ज्ञात करेंगे, तो हम पासा को फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। पासा को हम पासा ही बना देंगे फोल्ड करके। तब देखो, एक मिनट, देखो पासा को जब फोल्ड करेंगे तो क्या होगा, देखो मेरे भाई, ठीक है। हमने क्या कहा था, दो का विपरीत, दो यहाँ पे दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना। तो जस्ट दो के पीछे क्या है, तो जस्ट दो के पीछे हमने देखा तीन है। तो जस्ट दो के पीछे आपको दिखेगा तीन, क्या दिखा, तीन दिखा मेरे भाई, ठीक है। अब अगर हम पाँच का विपरीत देखें, पाँच का, देखो मेरे भाई, ये देखो पाँच का अगर विपरीत देखें, जस्ट पीछे, जस्ट पीछे देखें तो क्या दिखाई देगा, चार दिखाई देगा, ठीक है। तो पाँच का हमने क्या देखा, चार है। इतनी बातें आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और शायद इसे आप नोट भी कर लीजिएगा, जो हम अल्फाज जो सेंटेंस बोल रहे हैं उसे आप कॉपी में अपने नोट कर लीजिएगा क्या बोल रहे हैं, ठीक है। अब देखो, अब वन बचा ना, वन यहाँ पे वन है, जस्ट इसके पीछे क्या होगा, ये देखो ये तो एडजेसेंट फलक है, और इसके बाद देखो ये वाला ना, तो ये देखो सिक्स आ गया कि नहीं आ गया, ये देखो सिक्स आ गया ना, ऐसे आ गया सिक्स, तो ये क्या है, इसके बराबर है। तो आप इस तरह मत कीजिएगा, बनाइएगा मत एग्ज़ाम में। आपको बस एक बात याद करना है ये कि अगर खुला हुआ पासा होगा, क्या होगा, ओपन Dice होगा, तो आप अल्टरनेट क्रम पे एक छोड़कर उसका विपरीत आपको दिखेगा, दो का विपरीत एक छोड़कर दूसरे नंबर पे, ठीक है। तो आपका क्या होगा, आपका होगा यहाँ पर विपरीत फलक, ठीक है। अब एक छोड़कर आप यहाँ पर आएँ तो पाँच का विपरीत क्या आ जाएगा, फोर। अब दूसरा कंडीशन क्या है कि वन का क्या होगा, सिक्स होगा। और दूसरी बात यह है कि स्पर्श वाले जो होंगे फलक कभी भी विपरीत फलक नहीं होंगे। जैसे अगर हम करें फाइव टू का विपरीत फलक होगा तो कभी नहीं होगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा। और एक और महत्वपूर्ण बात आपको मैं बताना भूल गया था कि कभी भी जो विपरीत फलक होते हैं कभी भी एडजेसेंट यानी कि बगल वाले फलक पर नहीं दिखाई देगा। अर्थात कहने का मतलब ये मेरे साथी कि अगर आपको क्वेश्चन में इस तरह दे दिया हो, जैसे दे दिया टू फाइव सिक्स, ये अगर पूछे कि ये पासा सही है कि नहीं है, मतलब इससे ये, इससे ये बन जाएगा तो एकदम बन जाएगा। कैसे, दो का विपरीत तीन है, तीन नहीं दिखाई दिया, एक का विपरीत छः है, एक और छः एक साथ नहीं दिखाई दिया, पाँच का विपरीत चार है, पाँच और चार एक साथ इसमें नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर इस तरह कुछ फिगर हो तो आपको समस्या क्या होगी, अगर पूछे कि इनमें से कौन सा पासा बनने का, बनने योग्य नहीं है, तो आप क्या मारेंगे, ये वाला बनने योग्य नहीं है, यानी कि ये पासा गलत है। क्यों गलत है, क्योंकि पाँच का विपरीत चार है, तो पाँच और चार कभी भी एक साथ जुड़े नहीं होंगे। यहाँ पे देखो एक साथ जुड़े नहीं होंगे। ठीक है, इतनी बातें आप ध्यान दीजिएगा। क्यों? क्योंकि पाँच का जो विपरीत होगा तो जस्ट यहाँ पे होगा, इसके नीचे अंदर होगा, छुपा हुआ है। ठीक है, विपरीत फलक कभी भी दिखाई नहीं देगा एक साथ, तो ये इसके जस्ट पीछे होगा, इसलिए इसके साथ कभी भी विपरीत वाला फलक दिखाई नहीं देगा। ठीक है, इतनी बातें आप ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर आते हैं पासे में और लोग गलतियां कर देते हैं कि कौन सा पासा बनने योग्य है, कौन सा नहीं है। ठीक है, तो अब हम आते हैं क्वेश्चन पर और क्वेश्चन आपको बताएंगे। बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है आपका पासा से, तो आप कहीं मत जाइएगा, यहीं पर रहिएगा और दिल थाम के बैठिएगा, आपको मिलेगा बहुत ही शानदार क्लासेस। ठीक है, तो अब आते हैं एक नए डायलॉग के साथ और नए क्वेश्चन के साथ। डायलॉग खुला। तो पासा आपका शकुनी मामा वाला भी था, तो पासा वो भी था घनाभ की तरह, लेकिन पासा हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं घन की तरह। तो पहला क्वेश्चन आपके बोर्ड पे दिखेगा और ये क्वेश्चन है ये वाला, खुला हुआ पासा है, एक दो तीन, यहाँ पे है चौथा, फिर क्या किया है कि इसको ऐसे कर दिया, ठीक है, ऐसे लिख दिया यहाँ पे पाँच, यहाँ पे लिखा है दो, यहाँ पर लिखा है एक, यहाँ पर लिखा है चार, यहाँ पर लिखा है तीन, यहाँ पर लिखा है छः। ठीक है, पूछा कि यदि नीचे दी गई व्यवस्था से एक घन बनाया जाए तो शब्द एक के सामने वाले फलक पर कौन सी शब्द होगा। सामने अगर पूछे या फिर विपरीत पूछे या फिर ये पूछे कि उसके सम्मुख कौन सा फलक है, तो तीनों बात ये एक ही होगा। इसे आप ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अक्सर सेंटेंस अगर उल्टा पुल्टा लिख देता है तो इंसान भूल जाते हैं और गलतियां यहीं पर होता है मेरे साथी, कहीं गलतियां होती नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे, बस अल्फाज बदल जाते हैं क्वेश्चन का, जिससे गलतियां हमसे अक्सर हो जाती है। इसलिए आप गलतियां मत कीजिएगा।
क्योंकि पासे में कुछ ज़्यादा है नहीं, मानक पासा, साधारण पासा और खुला हुआ पासा तीन है बस। हाँ कभी कभी आता है जैसे गत्ता उत्ता नहीं होता मिठाई उठाई वाला, उससे आता है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन हम किसी दिन बता देंगे आपको शॉर्ट वीडियो में, ठीक है। ज़्यादा हम डीप में अभी नहीं जा रहे हैं क्योंकि अभी हम आपको तो क्या निकालना था आपका, एक के विपरीत। देखो पाँच का विपरीत चार होगा, इतनी बातें ध्यान है। देखो दो का विपरीत क्या होगा तो छः होगा, क्या होगा छः होगा। लेकिन एक का विपरीत क्या होगा तो तीन होगा। कैसे होगा ये भी हम बता रहे हैं। देखो ये वाला उठकर ये वाला उठेगा ऐसे, और ये वाला आएगा यहाँ पर, ये वाला हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये वाला होगा इधर, ये वाला होगा इधर, ऐसे ऐसे करेंगे, एक मिनट, इसे ऐसे लाएंगे, ऐसे लाएंगे, ऐसे लाएंगे, इसको नचाकर हम क्या करेंगे, दो के विपरीत आएगा ये ना, छः आएगा, छः, तो इधर लाएंगे और जस्ट मोड़ देंगे तो इसमें आ जाएगा। ये तो ऐसे मुड़ जाएगा, ये वाला चला जाएगा यहाँ पर, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। और ये आ जाएगा आपका इधर, ऐसे आ जाएगा, ऐसे खड़ा हो जाएगा खड़ाक से, ये हो जाएगा ऐसे आ जाएगा। ये जब ऐसे आएगा तो इसे पहले मोड़ेंगे ऐसे, ये वाला मोड़ेंगे, और ये वाला जब मोड़ेंगे तो ये वाला इस तरह होगा, और ये हो जाएगा दो के जस्ट अब ऊपर आ जाएगा ऐसे, ठीक है, ऊपर आ जाएगा। ये वाला जो होगा, ये वाला पोर्शन इस साइड चला आएगा, तीन यहाँ पर हो जाएगा। तो आपका एक का विपरीत क्या होगा तो तीन होगा, एक का क्या होगा, एक का विपरीत तीन होगा, ठीक है। ऑप्शन आपका कौन सा सही है, ए, ए आपका ऑप्शन सही है, जिसे हम कह दें कि आते आइए कभी चाय पिलाते हैं आपको, अर्थात ऑप्शन ए सही है, ठीक है। आइए कभी चाय पिलाते हैं, सच में बहुत मस्त चाय बनती है हमारे यहाँ। एक ढाबा है पंचायत ढाबा, वहीं पर आपको पिलाएंगे, जिससे पंचायत भी करने लगेंगे ना। अब आपका दूसरा क्वेश्चन है, थोड़ा स्पीड में बता रहे हैं, ठीक है, घबराइएगा मत। अब आपका दूसरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है, फिगर है कि ठीक है, इसे ऐसे स्केच किया गया, छायांकित किया गया है। ये दो है, ये तीन है, ये चार है, ये पाँच है, ये एक है। पूछा है क्वेश्चन में कि आकृति का छायांकित, ये वाला छायांकित भाग घन का आधार है और फलक एक आपके सम्मुख है, उसके सामने कौन सा फलक है? फलक एक आपके सम्मुख है, उसके सामने कौन सा फलक है? आकृति का छायाचित्र भाग घन का आधार है, ठीक है, और फलक एक आपके सम्मुख है, उसके सामने कौन सा फलक है? पाँच। देखो तो इसका क्या है, विपरीत पाँच। ज़्यादा क्वेश्चन के चक्कर में आप मत पढ़िएगा, बस ये पढ़ लीजिएगा कि क्या पूछा है। तो छायांकित से पूछा है तो अपोजिट ही पूछेगा, ठीक है, सम्मुख चाहे बोले चाहे विपरीत बोले, या फिर आपको बोले कि उसके सामने कौन सा है, तो इसका छायांकित का क्या हो जाएगा, छायांकित का विपरीत, छायांकित का विपरीत क्या हो जाएगा, फाइव, वन का हो जाएगा फोर, ठीक है, और टू का हो जाएगा थ्री। ये आ जाएगा आपका विपरीत फलक निकालने का, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन क्लास है, क्वेश्चन है। यार नींद नहीं पूरी हुई है, ये ज़िंदगी है, ज़िंदगी में अक्सर आपको संघर्ष करना ही चाहिए, अब करना पड़ेगा मेरे साथियों, आज नहीं तो कल करना पड़ेगा। अगर आज आप इंजॉय कर रहे हैं, आज आ, अगर आप मस्ती कर रहे हैं तो फिर बाद में आपको झेलना पड़ेगा। अगर आज आप संघर्ष कर रहे हैं तो बाद में आपको एंजॉय करना पड़ेगा। डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप कैसा करते हैं, क्योंकि आज का जो खुशी आपका है, आज आप जो एंजॉय कर रहे हैं, फिर आगे जाकर आपको परिश्रम करना ही पड़ेगा, पसीना बहाना ही पड़ेगा। तो क्यों ना हम आज ही पसीना बहा लेते हैं और आने वाले समय को खुशी से एकदम एंजॉय की तरह जीते हैं, ठीक है। तो चॉइस आपके ऊपर है, आप कैसा कैसा रिएक्ट करते हैं या फिर कैसा सोच रखते हैं, आपकी विचारधारा कैसी है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। तो साथियों, अक्सर लोग छोटी-छोटी बातों से रूठ जाया करते हैं और गलत कदम उठा लेते हैं। गलत कदम में क्या है, कि लोग या फिर कमाने चले जाते हैं या घर वालों से रूठ कर उनको लगता है कि हम आज बहुत अच्छा कर रहे हैं, घूम रहे हैं, खेल रहे हैं, लेकिन अक्सर माँ बाप कभी भी आपको ये नहीं चाहते हैं कि आप जो वो झेलें, जिस चीज़ का सामना किए हैं वो आप भी करें। इंसान ही है, इंसान का दिमाग और दिल एक जैसा ही नहीं होता है, किसी न किसी का अलग होता है, ठीक है। तो ठीक है, क्वेश्चन आपका, आपकी ज़िंदगी है, अपने हिसाब से जिएगा, हमारा तो क्या है, हम समझा दें, समझाएंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये है ठीक है, लिखा है ओ के एल एम, यहाँ पर है एक यू, ठीक है, यहाँ पर है टी, टी लिखा है मेरे भाई, ठीक है, टी लिखा है। पूछा है कि दी गई प्रश्न आकृति को मोड़ने पर जो घन बनेगा उसे चुनिएगा। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, ऐसे दिया है। पूछा है कि कौन सा घन बनेगा, ठीक है, इससे, इससे मोड़ने पे। ए है, ये मान लेते हैं बी है, यहाँ पर बनाएंगे सी, ओ एल के, और डी ऑप्शन है आपका के एल टी, ठीक है, ठीक है। तो पूछा है कौन सा इसमें से, चारों में से कौन सा सही है। तो यहाँ पे जो नंबरिंग है एम भी कर दिया, ठीक है, ये के है, यू है, फिर क्या है के यू टी, ठीक। अब पूछा है कि कौन सा इसमें से पासा, इससे मतलब इसे अगर मोड़ के बनाया जाए, जैसा कि हमने आपको कागज़ का मोड़ के दिखाया था, तो कौन सा इसमें से बन सकता है। तो पहले आप क्या करेंगे, जब पासा को आपको सॉल्व करना हो तो सदैव आप कोशिश कीजिएगा कि हम उसका विपरीत फलक ज्ञात कर लें, ठीक है। तो ओ का विपरीत फलक क्या होगा, यहाँ पे विपरीत फलक विपरीत में पड़ी होती है ना, विपरीत फलक, ठीक है। चलो, तो ओ का विपरीत फलक क्या होगा, तो एक छोड़ के एल होगा। के का क्या होगा, तो एम होगा, ठीक है, एक छोड़ के के का क्या हो गया, एम हो गया। टी का क्या होगा, तो टी का यू हो जाएगा, टी का क्या हो गया, यू हो गया। तो मेरे साथी यहाँ पे जो पासा बना होगा, यहाँ पे जो भी पासा होगा, इसके दो मतलब कि ओ एल कभी भी साथ में नहीं दिखेंगे। अगर जहाँ पे दिखेगा साथ में वो गलत हो जाएगा, ठीक है। के एम एक साथ कभी नहीं दिखेगा इनमें, टी और यू एक साथ कभी नहीं दिखेंगे इसमें, ठीक है। तो अगर जहाँ पर दिखेंगे वह ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इतनी बातें आप ध्यान दीजिएगा। तो आपका ऑप्शन ए है क्या, एल के एम। तो देखो के और एम एक साथ आ गया है, क्या आ गया है, के और एम एक साथ आ गया, इसलिए गलती हो गई। तो ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि दो विपरीत फलक एक ही साथ दिखाई दे रहा है। हमने क्या कहा था, हमने आपको ये बताया था कि कभी भी विपरीत फलक एक साथ कभी नहीं दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये गलत हो गया। अब आते हैं बी पे, के यू टी। तो देखो यू और टी, यू टी क्या दिखा रहा है यहाँ पे, देखो विपरीत फलक है और एक ही साथ दिखाई दे रहा है, तो ये कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो क्या होगा, ये दो ऑप्शन बचे हैं, यही डिसाइड करेंगे कि कौन सा आंसर होगा। तो इसमें ओ एल के दिया है, तो ओ एल देखो यहाँ पे ओ और एल क्या है, ये विपरीत फलक एक ही साथ हैं, तो ये भी नहीं होगा, तो होगा कौन सा, डी होगा। डी आपका ऑप्शन सही होगा, जिसे देवसेना कहते हैं, ठीक है। तो इसे चेक भी तो कर लेते हैं कि आखिरकार सही है या फिर गलत है। तो देखो पहला के है, के है, फिर क्या है, एल है, फिर क्या है, टी है। तो तीनों फलक अलग-अलग जगह से आए हैं, जिससे ये मालूम पड़ता है कि ये जो आपका पासा है, यही इस खुले हुए पासे को अगर मोड़ा जाए तो इस तरह दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो ये आपको शायद समझ में आ गया होगा, अब मुझे पूरा भरोसा है कि आपको आ ही गया होगा। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही है, डी फॉर क्या होगा, डी फॉर दादा हमारे विधायक हैं, चाचा हमारे विधायक हैं।
डी फॉर दीनदयाल, चलो जो भी कह लीजिए आप प्यार से, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपके सामने ये वाला है। आपको तीन Dice दिया, ठीक है, एक ही Dice है, उसको तीन बार क्या किया गया, टॉस किया गया है। ओके, आप घबराइएगा मत, तीन Dice नहीं रहेगा, तीन Dice का कभी वृत्ति नहीं पता कर पाएंगे, कोई किसी का सीक्वेंस अलग होगा, ठीक है, और किसी का ना हो। ये तो आपका हो गया क्वेश्चन, लिखा है यहाँ पे three five two three five one four two three. ये आपको दिया है, पूछा है कि कौन सा खुला हुआ पासा हो सकता है इनमें से। छोटा बड़ा फिगर हो सकता है, उसे इग्नोर कीजिएगा आप, ज़्यादा उस चक्कर में मत पड़िएगा, ठीक है। ऑप्शन ए सही है, अरे सॉरी ऑप्शन ए दिया है ये ना। फिर जब तक हम पूरा चेक ना कर लें तब तक कैसे मान लें कि यही ऑप्शन सही है। दो एक चार तीन पाँच छः, ये ऑप्शन बी है सही, बी दिया है, ठीक है। फिर आपका दिया है ऑप्शन, ये दिया है सिक्स फोर थ्री वन, और यहाँ पर है टू, यहाँ पर है फाइव। अब ये सी ऑप्शन, ठीक है। अब डी ऑप्शन देखो, तो इस तरह क्वेश्चन है, ये आपको क्वेश्चन दिया है, ये क्या है, क्वेश्चन है आपका, ठीक है। ये क्वेश्चन दिया है, पूछा है कि इनमें से कौन सा हो सकता है, यही पूछा है सर, ठीक है। अ, लिखा है आकृति चुनिए जो कि घन खोलने पर दिखाई दे। ये कहा कि ये जो पासा है यहाँ पर दिया है, अगर इसे हम ओपन करें तो किस टाइप्स का दिख सकता है। तो आपका जो पहला कदम होगा वह यह होगा कि आप अपोजिट उनका निकाल लें, विपरीत फलक पर कौन-कौन से होंगे उसे आप ज्ञात कर लीजिएगा, ठीक है। तो दो तरीका हमने आपको बताया था, अगर पासा इस टाइप्स का दिया हो, क्लोज हो और आपको विपरीत निकालना हो तो टू टाइप्स दिया था। तो सबसे बेहतरीन जो टाइप्स था आपका चक्रण विधि था, जिसे स्पिन मेथड कहल जाला, ठीक है। तो उससे हम लगाएंगे, वैसे कैसे लगेगा देखेंगे कहाँ पे दो एक फलक कॉमन है। देखो तीन पाँच दो है, तीन पाँच यहाँ दो फलक कॉमन आ गया तो ये नहीं होगा, इसके साथ नहीं बनेगा बॉन्ड। अब इसकी इसके साथ लो तो देखो तीन है तीन है, दो है दो है, तो इसके साथ भी नहीं बनेगा। अब इनमें इनमें देख लीजिए, देखो ये तीन है एक पाँच है, तो इनमें इनमें बनेगा, ठीक है मेरे भाई। किसी ने हमसे पूछा कि कॉमन आ रहा है अदर वाले में, तो वहाँ पे आप देख लीजिए कहीं दो फलक तो नहीं कॉमन आ रहा है। अगर पहले से कंपेयर कर रहे हैं तब, तो हमने क्या देखा कि पहले से इससे कंपेयर किए इनके साथ लिए तो नहीं मैच हो रहा था जो उनका क्वालिटी था। जैसे शादी उदी कराते हैं तो देखते हैं ना वहाँ पर गणना बिठाते हैं कि गुड़, तो यहाँ पर इसके गुड़ नहीं मिल रहे थे। कौन सा प्रॉपर्टी, चक्रण विधि वाला, इससे नहीं मिले, इससे भी नहीं मिला, तब क्या किए कि इनका इनका शादी करवा दिए। तो इसमें क्या हुआ, इसमें मिला आपका कॉमन तीन, क्या मिला तीन। अब देखो मेरे भाई विपरीत निकालेंगे, क्या निकालेंगे, विपरीत, विपरीत। अब यहीं से आपका पूरा आंसर पता चल जाएगा, विपरीत फलक, ठीक है। तो हमने बताया था आपको कि चक्रण विधि में जो एक फलक कॉमन होगा उसी को पकड़ के क्लॉकवाइज घुमा देंगे या एंटी क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज जब घुमाएं तो पहले थ्री, थ्री आता है, फिर फाइव, फिर वन आता है। इतनी बातें आप देख लीजिए। फिर दूसरे वाले में ये तीन को पकड़ के ऐसे घुमाएंगे, उसी को घुमाएंगे, वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ पे कॉमन दोनों फलक हों। देखो तीन यहाँ से और तीन कॉमन था तो हम तीन के यहाँ से स्टार्ट किए, देखो थ्री से ही, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री, फिर फोर, फिर टू। तो ये जो आमने सामने हैं ये विपरीत फलक है। क्या है, विपरीत फलक है, एक दूसरे के, एक दूसरे क्या है मेरे भाई, विपरीत फलक है, विपरीत फलक, ठीक है। लेकिन जो नहीं दिखाई दे रहा है उसका विपरीत थ्री है, ठीक है। जो नहीं दिखाई दे रहा है उसका विपरीत क्या है, तीन है। तो आपको यहाँ से आंसर मिल गया। अब चेक करते हैं, हमने क्या बताया था, खुला पासा में एक छोड़ के विपरीत होता है, तो चार का एक है तो चार का तो पाँच है, ये हो गया गलत।
पहले में, ठीक है। इसमें देखते हैं पाँच का विपरीत चार है, तीन का एक है। देखो पाँच का चार है, तीन का एक है, नहीं है, तीन का तो छः है, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। आप जल्दी जल्दी कर लेंगे, ठीक है, ये तो हम आपको धीरे धीरे बता रहे हैं। आपको जब आएगा तो आप पेपर पिक कर लेंगे, ऐसे नज़र दौड़ाएंगे फटाक से और सीधे ऑप्शन पर आएंगे, ऑप्शन पर टिक मार के सीधे चार के पार चले जाएंगे आप, ठीक है। अगर सी ऑप्शन सही होगा तब। इसे देखेंगे, छः का छः का तीन होगा, सॉरी, ठीक है, और चार का एक होगा, तो चार का एक तो नहीं दिख रहा है यहाँ पे, चार का तो पाँच है, ये भी गलत है। तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा ऑटोमेटिक। कैसे, चार का देखो चार का पाँच आ गया, एक का दो आ गया, तो एक का दो आ गया, और जो बचा हुआ तीन है वो छः हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही है। डी फॉर क्या होगा, देवदास होगा, या फिर क्या होगा जी, देव होगा। तो डी फॉर आपका हो गया दिलही देवदास। तो मेरे साथी आज का क्वेश्चन बस यहीं तक था सफ़र। अब मिलेंगे कल एक नए हमराही के साथ, एक नए पथ पर, एक नए मंजिल के तरफ जाने के लिए। क्योंकि अगर आप यहीं तक सफ़र रहा हमारा दोस्तों, इतना आप नोट कर लीजिएगा। और हम कहना चाहते हैं कि अगर आप कोई भी रास्ता स्टार्ट किए हैं ना, तो वह रास्ता किसी न किसी मंजिल के तरफ जाएगा ही जाएगा। आज नहीं तो कल आपको वो मंजिल मिलेगा ही मिलेगा। तो इस बात से आप कभी मत कभी मत चिंता कीजिएगा कि हमारे साथ वाले का मिल गया जॉब, वो जॉब कर रहा है, आप नहीं कर रहे हैं। शायद भगवान भगवान आपके लिए कुछ अच्छा इससे सोच रखा हो कि आपको सिपाही नहीं सीधे दरोगा बनाएंगे, ठीक है। तो कम कम समय में आप उनसे अच्छा बेस्ट कर लेंगे फिर आप वहाँ पर। या फिर जो आपका ये क्या कहते हैं रास्ता जो है, या फिर लंबी हो या फिर टेढ़ी हो या फिर बहुत ही घुमावदार हो, तो आप कभी भी चिंता मत कीजिएगा। बस अपने कर्तव्यों पर जो आपके ड्यूटी है उसे करते रहिएगा बहुत ईमानदारी के साथ। तो साथियों आज फिर मैं लेना चाहता हूँ विदा, कल मिलेंगे फिर एक नई क्लास के साथ। धन्यवाद मित्रों, शुभ रात्रि।